10.3. रासायनिक समिकरण को संतुलित करना आईए हम रासायनिक समिकरण को क्रम बद्ध तरीके से संतुलित करें उदाहरण हाइड्रोजन और ऑक्सेजन से पानी बनने की अभिक्रिया का रासायनिक समिकरण इस प्रकार लिखते हैं ह2 प्लस ओ टू इस एक्वल टू ह2 ओ समिकरण तीन चरण एक रासायनिक समिकरण को संतुलित करने के लिए सबसे पहले सुत्र के चारों और बॉक्स बना लिजिए समिकरण को संतुलित करते समय बॉक्स के अंदर कुछ भी परिवर्थन नहीं कीजिए ह2 प्लस O2 इस एक्वल टू ह2 ओ समिकरण चार चरण दो असंतुलित समिकरण चार में उपस्थित विभिन तत्वों के पर्मानों की संख्या की सुची बना लिजिए तत्व हाइड्रोजन अभिकारकों के पर्मानों की संख्या बाईयोर 2 उत्पादों के पर्मानों की संख्या दाईयोर 2 तत्व ओक्सिजन अभिकारकों के पर्मानों की संख्या बाईयोर 2 उत्पादों के पर्मानों की संख्या दाईयोर 1 चरण तीन समिकरण चार में बाईयोर ओक्सिजन पर्मानों की संख्या 2 है जबकि दाईयोर मात्र 1 अतह ऑक्सिजन परमानू को संतुलित करने के लिए उत्पाद पानी के अणू को दो से गुणा करते हैं यह याद रखना आवश्यक है कि परमानू की संख्या बराबर करने के लिए हम अभिक्रिया में भाग लेने वाले तत्वों और योगिकों के सुत्रों को नहीं बदल सकते हैं जैसे कि ऑक्सिजन परमानू को संतुलित करने के लिए हम दो से गुणा करके twice H2O लिख सकते हैं जबकि H2O2 नहीं लिख सकते आंशिक रोप से संतुलित समिकरण अब इस प्रकार होगा ह2 प्लस O2 is equal to twice H2O समिकरण पाच चरण चार अब हाइड्रोजन परमानू संतुलित नहीं है आंशिक रोप से संतुलित समिकरण पाच में हाइड्रोजन को संतुलित करने के लिए अभिकारक हाइड्रोजन अणू के लिए बाई और दो से गुणा करते हैं समिकरण अब इस प्रकार होगा अंत में इस संतुलित समिकरण की जाँच के लिए हम समिकरण के दोनों और के तत्तों के परमानूं की संख्या की तुलना करते हैं इसी तरह से आप दिये गए समिकरण को संतुलित कीजिए Mg प्लस O2 is equal to MgO समिकरण 8 आईए कुछ और अभी क्रियाओं के उदाहरणों को लेकर समिकरण को संतुलित करना सीखें N2 प्लस H2 is equal to NH3 समिकरण 9 चरण 1 रासाइनिक समिकरण को संतुलित करने के लिए सबसे पहले सुत्र के चारों और बॉक्स बना लिजिए ध्यान दें की समिकरण को संतुलित करते समय बॉक्स के अंदर कुछ भी परिवर्तन नहीं करना है N2 प्लस H2 is equal to NH3 समिकरण 10 चरण 2 असंतुलित समिकरण में उपस्थित विभिन तत्वों के पर्मानों की संख्या की सूची बना लिजिए तत्व नाइट्रोजन अभिकारकों के पर्मानों की संख्या बाईयोर 2 उत्पात के पर्मानों की संख्या दाईयोर 1 तत्व हाइड्रोजन अभिकारकों के पर्मानों की संख्या बाईयोर दो, उत्पाद के पर्मानों की संख्या दाईयोर तीन चरण तीन समिकरण के बाईयोर नाइट्रोजन पर्मानों की संख्या दो है जबकि दाईयोर मात्र एक नाइट्रोजन को संतुलित करने के लिए उत्पाद अमोनिया के अणु को दो से गुणा करते हैं आंशिक रूप से संतुलित समिकरण अब इस प्रकार होगा N2 प्लस H2 is equal to twice NH3 आंशिक रूप से संतुलित समिकरण समिकरण 11 चरण 4 हाइट्रोजन पर्मानु अब भी संतुलित नहीं है आंशिक रूप से संतुलित समिकरण में हाइट्रोजन को संतुलित करने के लिए अभी कारक हाइट्रोजन अणु को तीन से गुणा करते हैं हाइड्रोजन पर्मानों को बराबर करने के लिए बाइए और तीन से गुणा करते हैं समिकरण अब इस प्रकार होगा N2 प्लस 3H2 is equal to twice NH3 समिकरण बारा अंत में इस संतुलित समिकरण की जाच के लिए हम समिकरण के दोनों और के तत्वों के पर्मानों की संख्या की गणना करते हैं N2 प्लस 3H2 is equal to twice NH3 संतुलित समिकरण समिकरण 13 समिकरण में दोनों और तत्वों के पर्मानों की संख्या बराबर है आताह यह समिकरण अब संतुलित है रासायनिक समिकरणों को संतुलित करने की इस विधी को अनुमान विधी कहते हैं इस विधी में सबसे छोटी पूर्णांग संख्या में संतुलित करना आरंभ कर आवर्शक्ता अनुसार उसके गुणांग का उपयोग करके समिकरण को संतुलित करने का प्रयास करते हैं